हेलो गाइस, कैसे हैं आप सब लोग? Tarot expert666 पे आपका बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। आज हम जो रीडिंग करेंगे वो candle wax reading है, क्योंकि इसकी रिक्वेस्ट बार बार आ रही थी तो मैं आज फिर से एक बार आपके लिए लेके आई हूँ candle wax reading, ठीक है। आप लोगों को ये रीडिंग्स बहुत पसंद आती है, आई होप कि आज भी आए, ठीक है। आज मैं चेक करने वाली हूँ कि आपके पार्टनर truly deeply उनके मन में मतलब आपके लिए क्या सोचते हैं, क्या चीज़ें हैं जो उनके मन में आपके लिए आ, वो हमेशा से सोचते हैं, यानी कि हमेशा से उनकी फीलिंग्स क्या हैं आपके लिए, ठीक है। सिचुएशन कुछ भी हो सकती है, उस पर नहीं जाएंगे, सिचुएशन को भी मैं थोड़ा बहुत देखूंगी, इसके अलावा आपकी एनर्जी देखूंगी, उनकी एनर्जी देखूंगी, और इसके अलावा क्या एक्शन हो सकते हैं ये भी हम चेक कर लेंगे, ठीक है। तो रीडिंग में जाने से पहले बता दूं कि ये एक इंट्यूटिव रीडिंग होती है, यानी कि जो मेरे दिमाग में जब मैं ये रीडिंग करूंगी, कैंडल को देखूंगी और जो मेरे दिमाग में क्लिक होगा वो मैसेजेस मैं आपको दूंगी, ठीक है। और ये मैसेजेस मैं खुद नहीं बल्कि कोई ऊपर वाला मुझे मैसेंजर के रूप में दे रहा है, तो मैं मैसेंजर बन के आप तक पहुंचाऊंगी। तो जितना आपसे रेजोनेट करे उतना ही लीजिएगा, क्योंकि जनरल रीडिंग होती है। हो सकता है कि आपसे थोड़ी बहुत मिले, हो सकता है कि कई बार पूरी तरह से मिले, तो आपको ये नहीं सोचना है कि पूरी रीडिंग मेरे लिए है, ठीक है। जितने मैसेजेस आपसे जनरली मिलते हैं या फिर मोस्टली मिलते हैं वो ले लीजिए और बाकी दूसरों के लिए छोड़ दीजिए, ठीक है। तो आज की रीडिंग स्टार्ट करते हैं गाइज। रीडिंग में जाने से पहले बता दूं कि आपको पर्सनल रीडिंग चाहिए तो कॉल मत कीजिए, whatsapp नंबर मेरा डिस्क्रिप्शन में नहीं मिलेगा, वहाँ पे जाके मुझे कनेक्ट कीजिए, सारी जानकारी आपको मिल जाएगी। इवन आप आ, बाहर कंट्री से भी हैं, यानी कि इंडिया से बाहर हैं, तो भी बहुत ही अफोर्डेबल रेट है, यानी कि कोई भी पे कर सकते हैं। तो एक बार अगर पर्सनल रीडिंग्स मतलब आपकी पर्सनल लाइफ में कुछ ना कुछ ऐसा है जो कि आप आ, जिसके बारे में स्टक हैं, कुछ आइडियाज़ नहीं आ रहे, आपको एडवाइस चाहिए किसी की, तो आप प्लीज़ मुझे कन, कनेक्ट कर सकते हैं, ठीक है। <clears throat> whatsapp पे कॉल मत कीजिए, मैसेज कीजिए, ठीक है। सारी जानकारी मैं दे दूँगी, ठीक है। और जितनी भी बातें आपको पूछनी है यानी कि रीडिंग के बारे में, तो मैं फुल रीडिंग करती हूँ, जैसे कि मैंने बताया, एक दो रीडिंग नहीं करती हूँ। इसी तरह की एक वीडियो मैं आप तक पहुँचाती हूँ जो कि आपको बहुत मतलब सामने कार्ड शफल करके आपको उसी तरह से जिस तरह से ये मैं कर रही हूँ रीडिंग, उसी तरह से आपके पास मिलेगी, ठीक है। ये candle wax reading है, मैं टैरो कार्ड से करती हूँ, ठीक है। चलिए स्टार्ट करते हैं आज की रीडिंग। <clears throat> Wait a minute. Okay guys, दो मिनट के लिए अपने पार्टनर को याद कीजिए, मेडिटेट कीजिए। कुछ मैसेजेस क्लिक हुए हैं मुझे, ठीक है। सबसे पहले कुछ कीवर्ड्स जो मैं बताऊंगी वो आपके रिलेशनशिप में शायद मिलते हों, ठीक है। अपने पार्टनर का ध्यान कीजिए।
आज की रीडिंग में मुझे एरीज प्लस लियो आपकी जोड़ी हो सकती है, ठीक है? लिब्रा, टॉरस, सेजिटेरियस, एक्वेरियस, ये आज के साइन मुझे जो क्लिक हो रहे हैं वो मैं बता रही हूँ, ठीक है? बहुत ही स्ट्रांगली मुझे तीन बार दिख रहा है कि टॉरस कोई है स्ट्रांगली, यानी कि आपका नाम वी बी से स्टार्ट होता होगा और आपके पार्टनर का नाम आर से, एस से, लिब्रा भी मुझे यहाँ पे कोई लग रहा है, ठीक है? ए से, ठीक है, एम से, एन से, जी से और कुछ कुछ के लिए के लग रहा है, ठीक है? आज हमारा टॉपिक था उनकी डीप ट्रू फीलिंग्स, मतलब हमेशा से वो आपके लिए किस तरह से फील करते हैं, क्या उनकी फीलिंग्स हैं आपके लिए और वो किस तरह से सोचते हैं। तो जिन कलेक्टिव्स की आज रीडिंग है तो मुझे आ, कुछ मैसेजेस मैं दूंगी, ये आपके सिचुएशन में हो सकते हैं। देखिए आप में ट्रस्ट इश्यूज़ होंगे डेफिनेटली, मुझे यहाँ पे एक क्लिक हुआ, ट्रस्ट इश्यूज़ हैं। यहाँ पे चीज़ें बिखर रही है, जो वैक्स है वो बिखर रही है, मुझे एक साथ आ, टच में नहीं आ रही। तो आप में ट्रस्ट इश्यूज़ मुझे बहुत दिखाई दे रहे हैं, ठीक है? कुछ सीक्रेट है जो आप बताना नहीं चाहते एक दूसरे को, चीज़ें आपके कंट्रोल में नहीं है, आपको ऐसा लगता है। आपकी भी हो सकती है, आपके पार्टनर की भी एनर्जी हो सकती है, ठीक है? एनर्जीज़ मैं अभी क्लिक करूँगी, लेकिन ये मैसेजेस क्लिक हो रहे हैं पहले मुझे, ठीक है? कोई आपका बहुत बहुत दिनों से कोई मुझे लगता है सीक्रेट लवर है, आपको बहुत ज़्यादा प्यार करता है लेकिन बताता नहीं है, ठीक है? ऐसा भी कुछ लोगों के लिए हो सकता है। कुछ ना कुछ रिलेशनशिप में आप सीक्रेट रख रहे हो एक दूसरे एक दूसरे से, बता नहीं रहे हो। कोई अदर पर्सन है डेफिनेटली आपके या इनके जीवन में कोई ना कोई अदर पर्सन है, ठीक है? बिखरी हुई चीज़ें लगती है आपको। अगर रिलेशनशिप को कहें ना एक तरह से समेट लिया जाए तो वो सम मतलब एक तरह से चीज़ें क्लियर नहीं है आप दोनों के माइंड में, ऐसा मुझे यहाँ पे लग रहा है। इस इसी वजह से ट्रस्ट इश्यूज़ हैं, ठीक है? आप दोनों कमिटमेंट चाहते हैं लेकिन कुछ सीक्रेट है आप दोनों में, ठीक है? देखिए कोई कह रहा है कॉल मी राइट नाउ <laughs> या तो कोई फ़ोन पे बात कर रहा है या किसी को बोल रहा है कॉल मी राइट नाउ. मुझे आपके पार्टनर की तरफ से लग रही है कि जो भी आपके पार्टनर हैं वो चाहते हैं आपसे बात करना अभी इस वक्त, ठीक है? यहाँ पे मैंने साइन बता दी थी। मार्च मुझे क्लिक हुआ, किसी का जन्मदिन हो सकता है मार्च में, ठीक है? डेफिनेटली कोई मार्च में पैदा हुआ। इसके अलावा मुझे आ, फरवरी में, जनवरी में, ठीक है? और कुछ कुछ के लिए फरवरी ज़रूर लग रहा है मुझे, ठीक है? यहाँ पे आपकी एज फोर्टी सिक्स हो सकती है, बहुत मैच्योर लग रहे हैं। फिफ्टी थ्री भी किसी की, फोर्टी फोर हो सकती है, ठीक है? चलिए मैं आपकी एनर्जी देख लेती हूँ सबसे पहले, क्या है आपकी एनर्जी, किस मूड में है आप? यूनिवर्स पहले मेरे व्यूअर का एनर्जी बताइए। मुझे देखते हैं देखिए मुझे लगता है कि आप किसी पास्ट को छोड़ के आगे बढ़ जाना चाहते हैं, मुझे ऐसा लग रहा है। देखिए एक तरीके से आपके ऊपर ये देखिए वैक्स एक ही फ्लेम में गिर रही है, एक के ऊपर एक। आपने बहुत बहुत ज़्यादा मैच्योरिटी लेवल आ गया है और डेफिनेटली ये मैच्योरिटी आपको बहुत कुछ सिखा गई है, ठीक है? और मुझे यहाँ पे बहुत से लोग लग रहे हैं कि किसी पास्ट को छोड़ के आगे बढ़ जाना चाहते हैं। आप हील होना चाहते हैं डेफिनेटली आप अपनी मर्ज़ी से खुशियों को पाना चाहते हैं और आप और अभी आपका किसी एक चीज़ पे फोकस है। मुझे लगता है कि आ, या तो कोई कुछ नया कर रहे हैं आप अपने जीवन में या कोई करियर से जॉब्स ढूंढ रहे हैं कुछ मतलब ऐसा करना चाहते हैं जिससे आप अपने जीवन में आ, एक न्यू बिगनिंग्स चाहते हैं अपनी लाइफ को लेके, ठीक है? ये ये अपनी पर्सनल लाइफ और करियर से संबंधित हो सकती है बातें, ठीक है? लेकिन जो मेरे व्यूअर हैं उनकी एनर्जी मुझे ये लग रही है कि आपका किसी खास चीज़ पे फोकस है अभी, ठीक है? इवन आप प्यार में हैं लेकिन बहुत ज़्यादा किसी चीज़ के बारे में सोचते हुए नज़र आ रहे हैं और कुछ नया कर रहे हैं, ठीक है? कुछ क्रिएटिव वर्क है, कुछ ऐसा वर्क है जिस पे आपका फोकस हो रहा है अभी इन दिनों, ठीक है? <clears throat> आप इनको याद तो करते हो लेकिन इतना पहले की तरह क्रेव नहीं करती है आपकी जो दिल की धड़कन है वो बहुत ज़्यादा ऐसा नहीं है कि आप अपने प्यार के प्रति बहुत ज़्यादा उत्सुक हो, वो कमिटमेंट क्यों नहीं दे रहे, वो आ क्यों नहीं रहे, इस तरह से आपकी एनर्जी नहीं है। आप रिलैक्स होके चाहते हैं कि सारे काम हो क्योंकि आपको पता है कि आ, जो प्रॉब्लम्स हैं वो इतनी इजीली दूर नहीं होंगी। आपको बहुत बहुत ऐसा लगता है कि ये प्रॉब्लम्स वक्त लेंगी, ठीक है? और ये चीज़ें आपको अच्छी तरह पता है, इसलिए आप अपने वर्क पे, अपने बिजनेस करियर पे ध्यान दे रहे हैं। आप कुछ नया करना चाहते हैं, अपना ध्यान वहाँ से फोकस हटा के किसी और चीज़ पे लगाना चाहते हैं। देखिए अगेन एक के ऊपर एक गिरे जा रही है और एक तहसी, मतलब आपने एक्सपीरियंस बहुत किया है लाइफ को, अब आपको एक्सपीरियंस हो चुका है कि अब लाइफ में आगे कैसे बढ़ना है, ठीक है? यहाँ पे जिन कलेक्टिव्स की आज रीडिंग है वो डेफिनेटली बहुत स्ट्रॉन्ग पर्सन मुझे यहाँ पे लग रहे हैं, ठीक है? या आप हो चुके हैं, आपने एक्सपीरियंस करा है ज़िंदगी को और डेफिनेटली आप बहुत कुछ हार्ड हो चुके हैं। अब अब आपने चीज़ों को लाइटली लेना या रोना धोना छोड़ दिया है, मुझे ऐसा लग रहा है, ठीक है? आप अपने ऊपर फोकस हैं। अब देखते हैं आपके पार्टनर की एनर्जी। ओके, मैं थोड़ा सा शिफ्ट कर लेती हूँ। ओके, देखिए सबसे पहले मुझे क्लिक हुआ कि जो इनके स्टार साइन हैं, जो भी मैंने बताए हैं, उनकी पोजीशन बहुत अच्छी नहीं चल रही। तो डेफिनेटली मुझे लगता है कि बहुत ज़्यादा इनके जीवन में ऐसा तूफान सा आया हुआ है कि और किसी के बारे में सोच ही नहीं सकते, ठीक है? फैमिली बिजनेस है, फैमिली की प्रॉब्लम है, सारी जिम्मेदारी इनके कंधों पे है, करियर का इशू है, कुछ अच्छा नहीं चल रहा, आपके बारे में सोचते हैं तो इन एंड आउट होते हैं, तो आप भी इनसे दूर होते जा रहे हैं और इनको कहीं ना कहीं लगता है कि आप इनकी ज़िंदगी से चले जाएंगे। ये deeply truly क्या फ़ील करते हैं, तो सबसे पहली बात मुझे ये लग रहा है कि आप इनको छोड़ के चले जाएंगे, ऐसा इनको बार बार लगता है, बार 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 लगता है, ठीक है। आप इनकी, आपकी देखिए एनर्जी मुझे लगता है कि देखिए कोई आ, बहुत सुंदर सा चेहरा मुझे नज़र आए, आप एक एम्प्रेस की तरह हैं इनकी, मुझे लगता है कि आपको बहुत ज़्यादा एडमायर करते हैं। ये जो है ये पर्सन, इनकी ज़िंदगी में तूफ़ान आया हुआ है, ये एक्शन ले रहे हैं, मतलब अपनी प्रॉब्लम्स को सॉल्व करने में लगे हैं, लेकिन आपके लिए deeply truly क्या फील करते हैं, तो डेफिनेटली आप इनके लिए एम्प्रेस हैं। आप इंडिपेंडेंट हैं, आप होनहार हैं, आप इंटेलिजेंट हैं, जो भी काम करते हैं उसमें सक्सेस लाते हैं और डेफिनेटली आप मेहनती बहुत हैं, आपको मेहनत करते हुए देखते भी हैं। मुझे क्लिक हुआ कि आपको कहीं ना कहीं से या तो आपके घर के आसपास हैं या फिर जाली झरोखों में से, या फिर आप इनकी कोई गली में रहते हैं, गली मोहल्ले में रहते हैं, तो डेफिनेटली आपको आते जाते देखते हैं कि आप बहुत ज़्यादा हार्ड वर्किंग, मतलब ऐसा काम करते हैं जिससे इनको पता है कि आप बहुत ज़्यादा हार्ड हार्ड काम कर रहे हैं, जो कि सबके लिए ईजी नहीं है। आप अपने ऊपर ध्यान दे रहे हैं, इनको पता है, लेकिन कहीं ना कहीं ये भी जानते हैं कि आप इनसे बहुत ज़्यादा प्यार करते हैं। मुझे टू ऑफ कप्स की एनर्जी दिखाई दे रही है कि ये दिल ही दिल में आपको बहुत ज़्यादा चाहते हैं, बहुत ज़्यादा, और कई बार आपके लिए रातों में रोते भी हैं। देखिए मुझे कोई फीमेल लग रहा है जो कि रातों में रोते हैं, जिनके बारे में आप आप पूछ रहे हैं, अगर वो फीमेल है तो डेफिनेटली रातों में इनको नींद नहीं आती और कई बार आपसे दूर होने की एनर्जी में काफ़ी ज़्यादा रोते हैं, ठीक है। ये ये इनको दिखाते नहीं है, लेकिन रो के अपना दिल भर आता है इनका और डेफिनेटली बहुत ज़्यादा मेरी भी आवाज़ थोड़ी लो हो रही है। आ, मतलब बहुत दुख होता है कि आप इनकी ज़िंदगी से चले जाएंगे तो रह क्या जाएगा, ऐसा इनको फील होता है, ठीक है। और क्या बचेगा इनकी ज़िंदगी में, इसीलिए अपने ऊपर ध्यान दे रहे हैं, आप भी अपने ऊपर ध्यान दे रहे हैं, ठीक है। मुझे लगता है कि देखिए ये कोई रिस्क लेना चाहते हैं आपके साथ, लेकिन रिस्क भी लेना है तो कुछ सोच समझ के लेना है। ये deeply truly फील यही करते हैं कि आपके लिए कोई रिस्क लेना है, लेकिन रिस्क से पहले जो काम करने हैं, यानी कि रिस्क को झेलने के लिए जो ताकत होती है वो इनके पास नहीं है, वो वो ताकत चाहते हैं, ठीक है। यहाँ पे नाइट ऑफ पेंटिकल्स की एनर्जी मुझे दिखाई दे रही है। इसका मतलब ये है कि ये कहीं ना कहीं रेडी तो हैं आपके लिए, लेकिन अपने आप को किंग के एनर्जी में लाना चाहते हैं, अभी बहुत ज़्यादा पुख्ता अपने आप को करना चाहते हैं, जिससे कि आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटी उठाते वक्त इनको कुछ नेगेटिव नहीं हो या फिर ईज़िली हैंडल कर पाएँ आप चीज़ों को, ठीक है। इनको रियलाइज़ होता है कि ये अभी नाइट की एनर्जी में है, आप एम्प्रेस हैं, कम से कम इनको किंग तो बनना ही पड़ेगा। <laughs> मुझे लगता है कि आपके जो पार्टनर है वो अर्थ साइन से हो सकते हैं, क्योंकि यहाँ पे इनको अपनी स्टेबिलिटी का बहुत ज़्यादा बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट लगती है इनको ये चीज़ें कि लाइफ स्टेबल होनी चाहिए, लाइफ सेटल होनी चाहिए। अनसेटल और अनसर्टिफाइड अनसेटिस्फाइड लाइफ से बहुत ज़्यादा दूर रहते हैं, मतलब ऐसी चीज़ें जो कि स्टेबल नहीं होती उन चीज़ों से दूर रहते हैं, मुझे ऐसा लगता है, ठीक है। यहाँ पे अगेन टू ऑफ कप्स की एनर्जी मुझे यहाँ पे दिखाई दे रही है। आप दोनों के बारे में आप दोनों बहुत अच्छे से जानते हैं कि आपकी क्या फैमिली है, क्या बैकग्राउंड है आपका, क्या जात है आपकी, क्या मतलब आपने जो डिफरेंसेस हैं आपको अच्छी तरह पता है कि ये चीज़ें बहुत जल्दी सॉल्व नहीं होगी और इसीलिए आप रिलैक्स होकर चीज़ें स्लो सोल सॉल्व करनी सॉरी आप रिलैक्स होकर चीज़ों को सॉल्व कर रहे हैं, यानी कि परेशानी को दूर कैसे किया जाए, ये मुझे यहाँ पे बहुत ज़्यादा लग रहा है।
देखिए आज की रीडिंग में मुझे लगता है कि किसी ने ग्रीन कलर का कुछ पहना हुआ है, या तो किसी का पर्स है हाथ में, किसी का, या किसी ने शर्ट पहनी है ग्रीन कलर की, ठीक है, या आप किसी ग्रीन, जैसे कोई पेड़ पेड़ वगैरह हैं आपके आसपास, पौधे लगे हुए हैं, गार्डन है, कोई गमला रखा हुआ है, इस तरह से मुझे पॉट है कोई ग्रीन कलर का, ऐसे मुझे क्लिक हुआ, ठीक है। बहुत सारे लोग कोई ना कोई चीज़ हाथ में ली है आपने जो कि ग्रीन कलर की है, ठीक है। यहाँ पे देखिए मैं बहुत सारे लोग देखिए आप अगर ज़िंदगी में, अगर आप ज़िंदगी से आपको निराशा नहीं है, क्योंकि आप अपने ऊपर ध्यान दे रहे हैं, जो मेरे आपके जो भी पार्टनर हैं वो भी ऐसी एनर्जी में हैं कि वो अपने ऊपर ध्यान दे रहे हैं, आपके आपके साथ चीज़ें स्लो होगी उनको पता है, आपके आपके साथ चलने के लिए बहुत ज़्यादा <clears throat> पेशेंस रखना पड़ेगा चीज़ें होने के लिए, लेकिन ये बहुत ही पेशेंटली आपकी चीज़ों का भी वेट करते हैं, ठीक है। इनके एक्शन में कहूँ तो डेफिनेटली मुझे देखिए इनके एक्शन में मुझे लग रहा है कि सबसे पहले ये अपने आप पे कंट्रोल करना चाहते हैं, अपनी जो इनकी ज़िंदगी में जो थंडर आए हुए हैं, यानी कि बहुत ज़्यादा तूफान आए हुए हैं, ये कुछ ना कुछ चलता ही रहता है इनके जीवन में, कभी कोई जैसे आबैल वाली, आबैल मुझे मार वाली सिचुएशन आ जाती है कई बार इनके जीवन में, क्योंकि यहाँ पे प्लैनेट्स की पोजीशन जो होती है वो सही नहीं है इनकी, ठीक है। साइन कुछ भी हो सकता है, जनरल रीडिंग है, लेकिन एक्वेरियस मुझे बहुत स्ट्रांगली लग रहा है क्योंकि इनके प्लैनेट्स की पोजीशन बहुत स्ट्रांग नहीं है और ये बहुत कोशिश करते हैं कि चीज़ें सही चले, बैलेंस में चले, लेकिन कुछ ना कुछ आ बैल मुझे मार वाली सिचुएशन आ जाती है और डेफिनेटली इनका ध्यान डाइवर्ट हो जाता है। ये कुछ करना भी चाहते हैं आपके लिए तो पीछे हट जाते हैं क्योंकि उनको पहले उस समस्याओं का समाधान ढूंढना होता है, ठीक है। यहाँ पे बहुत से लोग मुझे लगता है कोई बिज़नेस करते हैं, फैमिली बिजनेस है और डेफिनेटली इसमें वो अपना हंड्रेड परसेंट देते हैं, लेकिन चीज़ें फिर भी बैलेंस नहीं है इनकी, ऐसा मुझे यहाँ पे लगता है, ठीक है। क्वीन ऑफ वॉन्ड्स की एनर्जी मुझे ये बता रही है कि ये बहुत बहुत ज़्यादा आपको एडमायर करते हैं। पहले तो एम्प्रेस सुनाई दिया, लेकिन अब अब मुझे लगता है कि आप बहुत ब्यूटीफुल हैं इनके लिए, बहुत आप काफ़ी मैच्योर हैं। अगर ये भी देखिए मैंने एज बताई थी forty four, forty two, fifty three, forty six, इस तरह की एज आपकी हो सकती है, यानी फोर्टी से अबाव हैं आप, लेकिन बहुत ज़्यादा गुड लुकिंग, बहुत ज़्यादा अपने आप में अपने आप को मेंटेन करके चलते हैं, ऐसा मुझे सुनाई दिया, ठीक है। यहाँ पे आपसे, आपके रिलेशनशिप से बहुत सारी आशाएं, ये अपनी प्यार को जाहिर नहीं करते, लेकिन जैसे कहते हैं ना कि मैच्योरिटी वो लेवल जो आ गया आप दोनों में बहुत, यानी कि आप एक दूसरे को अंडरस्टैंड करते हैं कि यस आएगा ज़रूर पर स्लो है, ठीक है। आप एक दूसरे के लिए वनरेबल नहीं बनना चाहते, आप एक दूसरे को परेशान नहीं करना चाहते, क्योंकि चीज़ें बहुत स्लो होगी, आप दोनों जानते हैं, ठीक है। ये आपके लिए कभी भी गिव अप नहीं करेंगे। मैं आप यहाँ पे कल की रीडिंग में भी मुझे कुछ कुछ ऐसे ही लगा था और आज भी मैं यहाँ पे एक चैनल मैसेज ज़रूर बताना चाहूँगी आपको कि ये जो पार्टनर हैं आपको सुख दुख में साथ देंगे। कभी भी देख लीजिएगा आप, चाहे आपका रिलेशनशिप आगे बढ़े नहीं बढ़े, सिचुएशन कुछ भी हो सकती है, मैं सिचुएशन पे नहीं जा रही, लेकिन ये आपका हमेशा जब भी आप इनको याद करेंगे, ये as a partner, as a friend, as a lover आपके कोशिश इनकी पूरी होगी कि आपकी मदद करें, ठीक है। ये बहुत बहुत सपोर्टिव इंसान है आपके लिए जिनकी आप बात कर रहे हो। और ये एम्परर है, यानी कि एम्परर की एनर्जी क्या होती है गाइस कि ये जो है रिस्पॉन्सिबिलिटी लेते हैं हर चीज़ की, चाहे आप इनके मित्र भी हैं यानी कि दोस्त भी हैं तो भी आप सारी ज़िंदगी इनसे आशा कर सकते हैं कि ये आपका सपोर्टिव सिस्टम बनेंगे, ठीक है। किसी भी तरह का सपोर्ट आप चाहेंगे तो डेफिनेटली। और हील लेने की, हील होने की एनर्जी मुझे <laughs> बहुत ज़्यादा लिख रही है, क्योंकि इनके दिमाग में आपसे बहुत ज़्यादा क्लोज़ रहने की बातें हैं और आपसे इंटीमेसी भी बहुत फील करते हैं। इनके एक्शन में देखूँ तो यहाँ पे हील होना चाहते हैं, रिकन्सिलेशन चाहते हैं, आपसे मीटिंग चाहते हैं और एक नई शुरुआत करना चाहते हैं, ठीक है। इसके अलावा मुझे ये भी लग रहा है कि इनके दिल में जो बातें हैं ये आपको एक्सप्रेस करना चाहते हैं। अब ये और ज़्यादा नहीं छुपाना चाहते, इवन ये एक्सप्रेसिव बिल्कुल नहीं है, लेकिन ये आपको, क्योंकि इनको डर है कि आप इनकी लाइफ से चले नहीं जाएँ, इसलिए अपनी बातों को एक्सप्रेस करेंगे। ओके गाइज, थोड़ी सी सीधी हो जाए तो बहुत बढ़िया है। ओके, नहीं सीधी हो रही, कोई दिक्कत नहीं है। अब एक बार और ट्राई करती हूँ मैं, अदरवाइज़ हम रीडिंग को यहीं बंद कर देंगे। अगर ये लौ बुझ जाती है तो हम रीडिंग को यहीं बंद कर देंगे। Wait a minute guys, check me. Okay, हम नहीं करेंगे इसको, ठीक है। लास्ट कुछ मैसेजेस और लूँगी मैं, ठीक है, इनके एक्शन के। देखिए मेरे पास जो शुरू शुरू में मैसेज आया था, कॉल मी राइट नाउ, ये आपसे बात करना चाहते हैं, कुछ कुछ मुझे बातचीत के दौरान आपको बताना चाहते हैं, ये बहुत कुछ आपसे इंपॉर्टेंट बात करना चाहते हैं। मुझे लगता है कि बिज़नेस सिलसिले में है कुछ, ठीक है। ये कड़ियाँ आपसे जोड़ना चाहते हैं कि किस तरह से ये आगे बढ़ेंगे, ठीक है। ओके, ये रीडिंग यहीं पे एंड करते हैं हम। मैं नेक्स्ट रीडिंग में ज़रूर मिलती हूँ आपको, ठीक है। आ, आपको रीडिंग में कुछ भी रेजोनेट किया मुझे ज़रूर बताइएगा, लाइक कीजिएगा, subscribe करना मत भूलिए, क्योंकि subscribe करना बहुत ज़रूरी होता है, क्योंकि ऐसी वीडियोज़ मैं आ, बहुत ज़्यादा बनाती हूँ जो आपको पसंद आती है, और जो आप कमेंट करके कहेंगे कि ये रीडिंग मुझे चाहिए तो उसी टॉपिक पे मैं रीडिंग बनाऊँगी। कैंडल वैक्स कहेंगे तो कैंडल wax reading बन जाएगी, अदरवाइज़ कार्ड से तो मैं हमेशा करती हूँ, ठीक है। और आज की रीडिंग में जो भी बात आपसे रेजोनेट की मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना है आपको, ठीक है। और ये Timeless reading है, जब भी आप देखेंगे ये मैसेजेस आपसे मैच हो सकते हैं, ठीक है। तो जब भी देखेंगे साल भर बाद, छः महीने बाद, तब आपसे रेजोनेट करेगी, ठीक है। Subscribe ज़रूर कीजिएगा क्योंकि मेरे चैनल को आपका सपोर्ट चाहिए, मेरी फैमिली बढ़े, इससे ज़्यादा अच्छी बात क्या है। मैं आपके लिए हमेशा दुआ करूँगी कि आपकी हर हर ख्वाहिश पूरी हो, ठीक है। रिलेशनशिप को लेके आप कभी भी स्टक एनर्जी में नहीं रहे, आप अपने पार्टनर के लिए बहुत बहुत, आपके पार्टनर और आपके लिए बहुत बहुत दुआएं करूँगी मैं। डेफिनेटली आपका जो रिलेशनशिप है वो आगे बढ़े सक्सेस की ओर, ठीक है। इसी के साथ मैं चलती हूँ, नेक्स्ट रीडिंग में ज़रूर मिलती हूँ गाइस, बाय बाय।